हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। दोस्तों सबसे पहली बात तो सॉरी कि आज जो है मैं लाइव स्ट्रीम नहीं कर पाया क्योंकि मुझे जो है कहीं पे बाहर जाना था। बट एनीवेज हम जो है कल के दिनों में या फिर जो है ट्यूसडे को लाइव स्ट्रीम करेंगे। मैं आपको पहले से ही जो है वहाँ पे कम्युनिटी पोस्ट पे इन्फॉर्म कर दूंगा। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम एक धमाकेदार गेम देखने वाले हैं जो कि दो अननोन प्लेयरों के बीच में खेली गई थी, जहाँ पे वाइट से खेल रहे हैं Tadej Sakelsek, माफ़ कीजिएगा जो है प्रोनाउंसिएशन करने में थोड़ी दिक्कत आ रही है। ये जो है वो स्लोवियन जो है इंटरनेशनल मास्टर थे और स्लोवियन चैंपियन भी रह चुके थे 2004 में। उनके सामने है दोस्तों Philip Corbin जो कि बारबुडस के हैं और वो जो है दोस्तों फिडे मास्टर ही थे, बट उनकी अटैकिंग स्टाइल जो है यकीन मानिए मिखेल ताल जैसी है, इसलिए कई बार जो है लोग उन्हें कैरेबियन मिखेल ताल भी बुलाते हैं, कैरेबियन ताल बुलाते हैं। सो आइए देखते हैं गेम जो कि 2004 में खेली गई थी, जहाँ पे तड़ई ने गेम की शुरुआत ई फोर से की and now E five, knight F three, now D five. So basically Philip Corbin जो है वो हमेशा जब भी पॉसिबल है वो जो है Elephant Gambit ही खेलते थे। सो ये है दोस्तों Elephant Gambit. पॉइंट क्या है Elephant Gambit का कि pawn captures on D five के बाद ब्लैक जो है यूजुअली ई फोर खेलता है, बट इस गेम में एक्चुअली फिलिप ने बिशप टू डी सिक्स खेला। नॉर्मल कंटिन्यूशन को जैसा है ई फोर, जिस केस में वाइट जो है कंटिन्यूस इस पॉन को टारगेट करता है, पॉन ऑन ई फोर को वो खेलता है queen E two and now knight F six, D three and after queen captures on D five, knight C three, bishop B four और अब देखिए knight to D two. So white continuous जो है इस पॉन को प्रेशर प्रेशर में रखता है और उस पॉन को जो है वो विन करता है क्योंकि वो पिन है। पर दोस्तों सामने जो है ब्लैक काफ़ी जल्दी कैसल कर लेता है, वाइट का कैसल जो है वो थोड़ा डिले होता है और इस तरह से यहाँ पे ब्लैक को जो है वो थोड़ा बहुत अटैक मिलता है इस गेम बीट में। बट अब चलते हैं हमारे गेम में क्या हुआ कि pawn captures on D five के बाद bishop to D six, now D four, E four, knight पे अटैक है and now knight to E five, जबकि उधर नाइट डी टू पॉसिबल था and now knight to F six, bishop to B five check and now C six, D captures on C six, B captures on C six और यहाँ पे दोस्तों काफ़ी नॉर्मल मूव है knight captures on C six, right. Queen पे भी अटैक है, अगर आप नाइट से कैप्चर करते हो तो बिशप कैप्चर सी सिक्स और रुक जा रहा है। देखने में सब कुछ अच्छा चल रहा है, बट then यहाँ पे मूव है दोस्तों queen to B six and all of a sudden यहाँ पे ब्लैक के पास जो है, I mean sorry white के पास जो है वो कुछ इतना अच्छा डिस्कवर चेक नहीं है। मतलब आप जो है नाइट मूव करके बिशप को सपोर्ट दे पाओ ऐसी एक ही जगह है, नाइट टेक्स ऑन ए सेवन। पर दोस्तों उस केस में क्या हो जाएगा, simply bishop to D seven and after bishop captures on D seven just knight captures on D seven और बाद में ये नाइट जो है वो ट्रैप हो जाएगी।
So queen to B six के बाद यहाँ पे White ने खेला C4। सो दोस्तों ये जो है सी सिक्स पे टेम्पररी सेक्रीफाइस है, क्योंकि नाइट कैप्चर्स ऑन सी सिक्स के बाद सीधा ही डी फाइव और White को जो है यहाँ पे पीस वापस मिल रहा है। बट अब Black ने खेला castling short and now bishop captures on C six. So दोस्तों यहाँ पे अगर हम देखें तो White जो है वो दो पॉन आगे है, प्लस Black का रुक जो है अंडर अटैक है। सो आप वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि यहाँ पे एक्चुअली Black ने क्या खेला होगा। रेडी दोस्तों, यहाँ पे Black ने खेला नाइट टू जी फोर। आप जो है रुक बी एट खेलते तो White सीधा ही कैसल कर लेता है और उसके बाद जो है इतना कुछ रखा नहीं है। सो हम जो है White को किसी भी हाल में कैसल नहीं करने दे सकते। सो इस पोजीशन में दोस्तों खेला गया क्वीन टू ई टू, क्योंकि एफ टू पे अटैक था। आप माइट भी सोच रहे होंगे कि नाइट जी फोर के बाद कैसल क्यों नहीं, क्योंकि बिशप कैप्चर्स ऑन जिस उधर एच टू आ रहा है। सो गेम में खेला गया queen E two and now F five. So देखिए उनको जो है अपने रुक की बिल्कुल फिक्र नहीं है। पॉइंट ये है दोस्तों कि चेस में जो है कितने आपके पीस एक्टिव है वो ज़्यादा मायने रखते हैं, नहीं कि आपके पास बोर्ड पे कितने पीसेस है, क्योंकि चेकमेट करने के लिए जो है दो पीस काफ़ी होते हैं। और यहाँ पे पॉइंट यही है कि जब तक कैसल नहीं होगा White का किंग जो है वो बीच में रहेगा और तब तक White के दो में से कोई भी रुक जो है वो गेम में आ नहीं सकते। That means वहाँ पे अगर हमारा रुक चला भी जाए फिर भी जो है White तो दो रुक डाउन में खेल रहा है। सो वर्चुअली हमारे पास जो है मटेरियल एडवांटेज है यहाँ पे। Bishop captures on eight white ने खेला and now F four F three. और इस पोजीशन में दोस्तों Black चाहे तो पॉन कैप्चर्स एफ थ्री खेल सकता है और उसके बाद pawn captures F three then जो है वो नाइट टू जस्ट जो है ई फाइव के लिए जा सकता है। और गेम में ऐसा ही कुछ हुआ, बट मूव ऑर्डर जो है वो थोड़ा बहुत चेंज रहा। एफ थ्री के बाद डायरेक्टली जो है वो knight to E five actually Philip ने खेला and now knight to C three. So दोस्तों नाइट टू ई फाइव के बाद से आप खेलते हो यहाँ पे पॉन कैप्चर्स ऑन ई फोर। आप चाहते हो कि अब जो है ई फाइव ओपन ही नहीं होगी तो अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट then दोस्तों bishop to G four, queen पे attack and after queen C two just F three. और यहाँ पे मैं दिखाता हूँ कि कितनी जल्दी गेम फिनिश हो सकती है। इसे आप जो है ट्राई करते हो like knight C three piece निकाल रहे हो right, but then knight to D three check and all of a sudden यहाँ पे क्या खेलोगे आप, गेम जो है ऑलमोस्ट फिनिश होने का ही, क्योंकि आप जो है क्वीन कैप्चर डी थ्री खेलते हो then pawn captures on just जो है जी टू और रुक को सेव नहीं किया जा सकता। और यहाँ पे Black जो है कम्प्लीटली विनिंग है। सो दोस्तों Black के पास जो है काफ़ी ज़बरदस्त अब अटैक है, क्योंकि रुक की लाइन जो है वो ओपन हो चुकी है, राइट। दोनों बिशप काम कर रहे हैं, क्वीन जो है अटैक में है, जबकि White के पास डिफेंडर जो है वो काफ़ी कम है। सो अब गेम में चलते हैं। ओके, गेम में जाने से पहले एक और बात कि knight to E five and knight to C three game में खेला गया, बट उसकी जगह पे से आप जो है knight to D two try करते हो, बट उस केस में दोस्तों just pawn E three push, और यहाँ पे दो पॉन जो है वो काफ़ी डेडली है और उसकी वजह से जो है White कोई भी पीसेस इतनी जल्दी डेवलप नहीं कर पाएगा। से आप खेलते हो नाइट ई फोर But then bishop to b four check and after king f one जैसे हम जो है बिशप टू एफ फाइव खेल सकते हैं। और यहाँ पे जो है अभी बिशप पे भी अटैक से आप बिशप सेव करते हो सी सिक्स पे, बट देन दोस्तों बिशप कैप्चर्स, एफ कैप्चर्स और उसके बाद देखिए queen to just d four. और दोस्तों यहाँ पे ब्लैक के पास जो है फ्री हिट जैसी पोजीशन है, वो जैसी चाहे वैसी बैटिंग कर सकता है। वो जो है ई फोर पे कैप्चर कर सकता है, नाइट कैप्चर सी फोर भी खेल सकता है, राइट। और जब आ, जो है rook b one and b three करके कुछ ट्राई करें तब रुक बी वन के टाइम ही जो है वो queen captures on e four मार सकता है, तो वापस जो है रुक को ए वन पे जाना पड़ेगा। सो ऑल इन ऑल यहाँ पे क्या हो रहा है दोस्तों कि ब्लैक के पास जो है वो सब कुछ है, जबकि White के पास यहाँ पे खेलने के लिए कुछ भी नहीं है। दो रुक है बट वो सिर्फ नाम के है। दूसरी ओर बिशप जो है वो भी गेम में नहीं आ सकता क्योंकि बिशप डी टू आते ही जो है हम वहाँ पे उसको फ्री में कैप्चर कर लेंगे। सो ऑल इन ऑल दोस्तों ये पोजीशन में जो है वो White को ऑलमोस्ट जो है लॉस है। यहाँ पे ब्लैक के पास जो है ढेर सारा इनिशिएटिव है। सो अभी गेम में चलते हैं जहाँ पे नाइट टू ई फाइव के बाद खेला गया नाइट टू सी थ्री और दोस्तों अब पॉन कैप्चर्स ऑन एफ थ्री। और ऐसा ही कुछ मैंने बोला था जब White ने जो है एफ थ्री खेला कि यहाँ पे एफ थ्री पे आप कैप्चर करके जो है नाइट टू ई फाइव खेल सकते हो और ऐसी ही कुछ पोजीशन जो है आ रही है। सो अब दोस्तों पॉन कैप्चर्स ऑन एफ थ्री का पॉइंट क्या है? पॉइंट ये है कि पहली बात ई फाइव ओपन हो रही है, दूसरी बात कि h three to f one diagonal जो है वो भी ओपन हो रहा है। सो, यहाँ पे बिशप पड़ा हुआ है बट ये बिशप कुछ काम का नहीं है। सो, दूसरी ओर ब्लैक का लाइट स्क्वायर बिशप जो है वो एक बार एच थ्री पे पहुंच गया तो वहाँ पे मैटिंग नेट भी क्रिएट कर सकता है। मैं आपको दिखा सकता हूँ। For instance pawn captures on f three जो कि गेम में खेला गया। अब देखिए अगर हम जो है किसी भी तरह से डी थ्री पे चेक दे दे विथ सपोर्ट, देन क्या होगा कि किंग एफ वन जाएगा तो वहाँ पे जो है बिशप एच थ्री चेकमेट हो जाएगी, किंग डी वन जाएगा देन जो है वो knight to f two check आ जाएगा और ब्लैक की पोजीशन जो है वो विन हो जाएगी। इस पोजीशन में ब्लैक ने वहीं खेला बिशप टू एफ फाइव। उनका आइडिया साफ दिखाई दे रहा है दोस्तों कि सॉरी कि वो जो है नाइट टू डी थ्री खेलना चाहते हैं और उसके बाद जो है इसी तरह की पोजीशन आ जाएगी। So knight to e four game में खेला गया। सो क्या करना चाहता है White यहाँ पे कि बिशप का डायगोनल बंद किया। सो एटलीस्ट अब जो है नाइट डी थ्री पॉसिबल नहीं है। सो अब okay bishop to b four check. So देखिए इस बिशप को तो हम मार सकते हैं बट उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, राइट, कोई ज़रूरत नहीं है। And now king to d one. यहाँ पे ढेर सारे और ऑप्शन है। फॉर एग्जांपल आप जाते हो king f one but then दोस्तों just bishop to h three और यहाँ पे जो है क्वीन बीच में डालना फोर से, राइट, जिसमें हम जो है क्वीन को ही मार देंगे and of course black is winning. So दूसरा option bishop to b four check के बाद से बिशप टू डी टू, बट उस केस में दोस्तों बिशप टेक्स डी टू और अब जो है queen captures d two possible नहीं है, otherwise knight capture f three check में क्वीन चली जाएगी। So knight takes d two force and now knight d three check. और अब देखिए ऐसी ही पोजीशन जो है बोर्ड पे क्रिएट हो चुकी है। अगर आप जो है किंग जाते हो लाइक एफ वन पे, देन जो है bishop to just h three, queen बीच में डालना फोर्स एंड देन जो है हम इवन एफ टू पे चेकमेट भी कर सकते हैं, राइट, क्योंकि वो क्वीन जो है वहाँ पे पिन रहेगी। सो अगर किंग डी वन जाते हो Then simply knight captures on b two check, king c one and जो है यहाँ पे क्वीन डी फोर खेल सकते हो, या फिर जो है आप किंग सी वन के बाद अगेन चेक दे सकते हो, और उसमें भी जो है वाइट के किंग को डिस्कवर में आना पड़ेगा या तो डी वन पे जाना पड़ेगा। डी वन में जो है नाइट एफ टू चेक दे के रुक को भी कैप्चर कर सकते हो। सो ऑल इन ऑल दोस्तों यहाँ पे जो है अब वाइट के पास कुछ रहा नहीं है खेलने के लिए। उसी तरह से बिशप बी फोर चेक के बाद से आप चलते हो knight to c three, but then उस केस में दोस्तों just okay queen to d four. So यहाँ पे सबसे पहले तो थ्रेट दिखाई दे रही है कि bishop captures, pawn captures, queen captures और जो है हम रुक पे अटैक कर रहे हैं। दूसरी ओर जो है even knight to d three check के लिए भी जा सकते हैं, या फिर जो है बिशप टू डी थ्री भी खेल सकते हैं। ढेर सारी चीज़ें जो हम खेल सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप खेलते हो यहाँ पे बिशप डी टू, आप बिशप कैप्चर सी थ्री में एक सपोर्ट एड कर रहे हो, but then knight to d three check and after king d one again दोस्तों knight captures b two check, हाँ king e one and now knight d three check, और उसके बाद king d one and then then आप जो है नाइट एफ टू खेलोगे एंड then रुक को भी कैप्चर करोगे। सो बेसिकली यहाँ पे पोजीशन जो है वो टोटली विनिंग है ब्लैक के लिए। सो, अब हमारे गेम में चलते हैं जहाँ पे bishop to b four check के बाद ना तो नाइट सी थ्री पॉसिबल था, ना ही बिशप डी टू पॉसिबल था, ना ही किंग एफ वन पॉसिबल था। सो गेम में खेला गया किंग टू डी वन और अब दोस्तों queen to just d four check and now यहाँ पे से आप जो है बिशप डी टू खेल के ब्लॉक करते हो, then bishop captures e four, f captures e four and now knight captures on c four. So okay bishop तो जा ही रहा है, यहाँ पे रुक भी जा रहा है और बिशप को जो है किसी भी तरह से सपोर्ट नहीं मिल रहा है, प्लस ये दोनों रुक जो है वो अभी भी वहीं के वहीं है। उसी तरह से दोस्तों क्वीन डी फोर चेक के बाद से knight d two, but then okay rook takes on eight and after rook e one से आप जो है इवन रुक को गेम में लाने की ट्राई करते हो, then just knight to d three, rook पे अटैक अगेन जो है आपको रुक मूव करना पड़ेगा, क्योंकि अब थ्रेट है दोस्तों यहाँ पे नाइट टू जो है एफ टू जिसमें क्वीन ही देनी पड़ेगी, क्योंकि बिशप जो है सी टू स्क्वायर देख रहा होगा। सो ऑल इन ऑल यहाँ पे भी ब्लैक की पोजीशन जो है वो विनिंग है। सो हमारी गेम में चलते हैं जहाँ पे क्वीन टू डी फोर के बाद खेला गया किंग सी टू, बट दोस्तों अब knight takes on f three. Reason ये है कि एफ थ्री स्क्वायर जो है वो नाइट को प्रोटेक्ट कर रहा है और ये नाइट जो है वो एक्चुअली पिन है। सो यहाँ पे नेक्स्ट जो है हम बिशप कैप्चर्स एफ थ्री खेल सकते हैं। सो अगर आप डी सिक्स खेलते हो देन हम पहले जो है रुक कैप्चर्स एट खेलेंगे एंड सेम कंटिन्यूशन होगा, क्योंकि रुक ई वन करके जो है आप नाइट को दूसरा सपोर्ट दे ही नहीं पाओगे। सो यहाँ पे पोजीशन जो है दोस्तों वो जस्ट ब्लैक के लिए विनिंग है। गेम में खेला गया रुक टू डी वन, क्वीन पे अटैक है, but now bishop captures on e four check and after king b three. यहाँ पे दोस्तों वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि ब्लैक ने क्या खेला होगा। ना ही ब्लैक ने अपनी क्वीन मूव की, ना ही उन्होंने जो इस बिशप को कैप्चर किया, उन्होंने यहाँ पे सीधा साधा खेला रुक टू बी एट। सो वो जो है कुछ डिस्कवर चेक की थ्रेट दे रहे हैं। सो यहाँ पे से आप जो है क्वीन को कैप्चर करते हो with rook takes on d four, but then knight captures on d four check and after king to a four simply knight captures on e two. Queen तो वापस मिल गई, बट अब यहाँ पे White खेलेगा क्या? White के पास जो है अभी भी पीस डेवलपमेंट का कोई टाइम नहीं है, राइट? क्योंकि अगर आप जो है यहाँ पे से बिशप को मूव करते हो डी टू पे, देन हम कैप्चर कर लेंगे, ई थ्री पे पॉन कैप्चर करेगा, यहाँ पे मारते हो then knight captures on f four, दूसरी ओर डार्क लाइट स्क्वायर बिशप जो है वो भी जा रहा है। सो से आप ट्राई करते हो like bishop c six, but then दोस्तों bishop c two check and after b three and just जो है knight to c three checkmate हो गई। सो रुक टू बी एट के बाद यहाँ पे जो है क्वीन को मारना तो पॉसिबल नहीं है। से आप ट्राई करते हो ए थ्री, क्योंकि कुछ डिस्कवर चेक आए तो आप जो है ए टू पे जाना चाहते हो, पर देन दोस्तों bishop to d two discover check and after king to a two just bishop to d three, queen पे अटैक है, क्वीन मूव होते ही जो है bishop captures on just c four आ जाएगा और वहाँ पे गेम जो है लॉस्ट है White के लिए। से queen takes f three, bishop takes on c four check, king b one, bishop d three check, king a two and now queen c four और यहाँ पे गेम खत्म। सो ओके, कोई भी ऑप्शन जो है इतना अच्छा नहीं था। सो रुक बी एट के बाद गेम में खेला गया बिशप टू सी सिक्स, ताकि डिस्कवर चेक में जो है बिशप टू बी फाइव खेला जा सके। बट यहाँ पे दोस्तों अब एग्जैक्टली जो है वो चार मूव में चेकमेट हो रही है। इस पोजीशन में ब्लैक ने खेला बिशप टू डी टू, रुक से discover check and after bishop to b five, यहाँ पे दोस्तों रुक कैप्चर्स ऑन बी फाइव। और इस पोजीशन में एक्चुअली जो है स्लोवियन इंटरनेशनल मास्टर ने ब्लैक को चेकमेट करना अलाउ किया, जो कि जो है काफ़ी कम देखने को मिलता है, अदरवाइज वो लोग जो है रेजिग्नेशन दे देते हैं। यहाँ पे C takes on b five के बाद जो है queen to b four checkmate हो गई। सो दोस्तों मैंने क्यों बोला कि जो है वहाँ पे चार मूव में चेकमेट है, रीज़न ये है कि rook takes on b five के बाद कैप्चर करना ज़रूरी नहीं था, वहाँ पे जो है किंग ए थ्री खेला जा सकता है, but then rook a five, king b three and now queen b six जो है वो मेट हो रही थी। सो दोस्तों कैसी लगी आपको जो है कैरेबियन ताल की ये गेम फिलिप कॉर्बिन की? आई होप ये गेम और मेरा ये वीडियो दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।